बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार पच्चीस से पहले nitish kumar, tejashwi yadav सब जो है अपने अपने वोट बैंक को साधने के लिए, युवाओं के एक बड़े वर्ग को साधने के लिए नौकरी की बात कर रहे हैं और ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि वो जब सरकार में थे तो उन्होंने कितना नौकरी दिया है और उसके बाद वो अगर सरकार में आएंगे तो वो कितना नौकरी देंगे। और इन सभी मुद्दों पर prashant kishor ने जो बात बोली है, दोनों ही पार्टियों की रात की नींद उड़ जाएगी, दोनों ही पार्टियों की हवा निकल जाएगी और दोनों फुस हो जाएंगे। अब prashant kishor ने ऐसा क्या कह दिया है और tejashwi yadav और nitish kumar कैसे लोगों को ये बताने का प्रयास कर रहे हैं कि वो नौकरी दिए हैं और देने का काम करेंगे, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप मेरा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। याद कीजिए जब बिहार में आरक्षण प्रतिशत को बढ़ाया गया था, उसके बाद मामला हाईकोर्ट पहुंचा था और हाईकोर्ट ने इस पर स्टे लगा दिया। फिर मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और बिहार सरकार को सुप्रीम कोर्ट से जो है झटका लग गया, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के फैसले पर स्टे लगाने से इनकार कर दिया। अब मामला फिलहाल कोर्ट में है और उसके बाद इस पर सुनवाई जो है सितंबर में शुरू होगी और इसके बाद भी बिहार सरकार जो है लगातार नया वैकेंसी ला रही है और नया जो वैकेंसी आ रहा है वो नए वाले आरक्षण के तहत नहीं आ रहा है, बल्कि पुराने वाले आरक्षण के तर्ज पर आ रहा है। और ये इसके पीछे का कारण क्या है, nitish kumar जो है बिल्कुल भी इंतजार नहीं करना चाहते। बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार पच्चीस जो है सर पर है और एन डी ए जो है चाहती है, जो tejashwi yadav लगातार दावा करते हैं कि सत्रह महीने की सरकार में उन्होंने पांच लाख से ज्यादा नौकरियां दी है, उसको गलत साबित किया जा सके। एन डी ए की सरकार जो है इस बात का दावा करना चाहती है कि वो जो है सरकार में रहती है तो सबसे ज्यादा नौकरी देती है और इस कारण से nitish kumar फिलहाल अब बढ़े हुए आरक्षण को छोड़ करके पुराने आरक्षण के तर्ज पर ही नौकरियों की वैकेंसी ला रहे हैं और लगातार बिहार सरकार जो है वैकेंसी पर वैकेंसी लाते जा रही है। अब इससे इसका कारण क्या है, तो बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार पच्चीस सर पर है और एन डी ए और nitish kumar बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। युवाओं को मोहने के लिए, युवाओं को लुभाने के लिए नौकरियों का ऑफर दिया जा रहा है ताकि ज्यादा से ज्यादा युवाओं को नौकरी मिले और उनका वोट बैंक जो है ये इनको फायदा पहुंचा सके। अब आप इस बात को समझिए कि एन डी ए लगातार इस बात का प्रयास कर रही है कि लोगों को नौकरी दिया जाए, लगातार वैकेंसी निकाल रही है। दूसरी तरफ तेजस्वी प्रसाद यादव लगातार इस बात का दावा करते हैं कि जब हम सत्रह महीने सरकार में थे तब हमने पांच लाख से अधिक रोजगार देने का काम किया है, युवाओं को नौकरी देने का काम किया है। और उसके बाद tejashwi yadav इसी तर्ज पर यह दावा भी करते हैं कि अगर हम वापस से सरकार में आएंगे तो हमारी पहली प्राथमिकता जो होगी वो युवाओं को रोजगार देने की होगी। और अब इन सभी मुद्दों पर prashant kishor ने एक ऐसी बात बोल दी है कि इन दोनों ही पार्टियों का मुश्किल बढ़ जाएगा, नीतीश तेजस्वी सभी के दांव फेल हो जाएंगे। prashant kishor ने दोनों ही पार्टियों पर आरोप लगाते हुए ये कह दिया कि ये लोग सिर्फ दावा करते हैं, ये लोग रोजगार देते नहीं हैं। prashant kishor ने ऐसा क्यों कहा? तो prashant kishor ने एक रिपोर्ट पेश किया और रिपोर्ट के हवाले से यह दावा किया कि पिछले पचहत्तर सालों में बिहार के मात्र तेईस लाख लोगों को रोजगार मिला है। अब फिलहाल जो है बिहार का जो जनसंख्या है लगभग चौदह करोड़ से भी अधिक है और ऐसे में prashant kishor की तरफ से ये दावा किया जाना कि पचहत्तर सालों में मात्र तेईस लाख लोगों को रोजगार दिया गया है, इस बात को साबित करता है कि बिहार के नेता जो हैं युवाओं को रोजगार देने के मामले में कितने पीछे हैं। उसके बाद prashant kishor ने यह दावा तक कर दिया कि पिछले पचहत्तर सालों में तीस बार सरकारें आई और गई, तीस सरकारें बनी अलग अलग, उसके बावजूद बिहार के युवाओं को रोजगार नहीं दिया गया। रोजगार कितना मिला? तो मात्र एक दशमलव नौ सात प्रतिशत, अर्थात दो प्रतिशत से भी कम। और उसके बाद prashant kishor सवाल खड़ा करते हैं कि बाकी के अंठानवे प्रतिशत युवाओं का, अंठानवे प्रतिशत लोगों को रोजगार नहीं है, उसका क्या? अब इन सभी मुद्दों पर जिस तरीके से prashant kishor ने हमला बोला है, जिस तरीके से tejashwi yadav और nitish kumar के दावों को फेल कर दिया है, उन पर हमला बोल दिया है, उसको देख करके आप समझ सकते हैं कि कैसे बिहार विधानसभा चुनाव के लिए युवाओं को नौकरी देना एक बड़ा मुद्दा साबित होगा और कैसे इसको और बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है। बाकी आपको क्या लगता है कि nitish kumar या tejashwi yadav दोनों में से नौकरी देने के मामले में आपके हिसाब से नंबर वन कौन होगा, और क्या लगता है कि दो हज़ार पच्चीस के बिहार विधानसभा चुनाव के समय में युवाओं को रोजगार के नाम पर साथ किसका मिलेगा? बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा जरूर और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।